हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले raccoon एक निशाचरी जीव के बारे में जो america में पाया जाता है तथा ये बहुत ही इंटरेस्टिंग जीव होता है जो कि खाना चुराने के लिए जाना जाता है। तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। हम raccoon बात कर रहे हैं raccoon के बारे में। raccoon उत्तर और दक्षिण america में पाया जाने वाला एक रोचक जीव है। यह जानवर दिन में विश्राम और रात को अपना काम करते हैं। दिन में वे तथा ये raccoon बहुत ही चतुर प्राणी होता है जो मनुष्य के बीच रहता है तथा कुत्ते और बिल्ली की तरह raccoon america में इंसानों की आबादियों के पास रहता है तथा इसकी बनावट बहुत ही अजीब होती है। यह खूबसूरत और रोचक जीव उत्तरी america का मूल निवासी है तथा मुख्यतः america में ही raccoon पाया जाता है, लेकिन यूरोप में भी raccoon मिल जाते हैं। यह स्तनधारी प्राणी रात्रिचर जीव है तथा raccoon रात के समय ही शिकार और भोजन की तलाश में बाहर निकलता है। ये दिन में आराम और बस आराम ही करता रहता है तथा सर्दियों में raccoon अपनी मंद में ही रहना पसंद करते हैं तथा raccoon के चेहरे पर मस्कुनमा डार्क धब्बे होते हैं तथा वे माना जाता है कि यह धब्बे सूर्य की ग्रेस से रोशनी से बचने के बचाव के लिए करते हैं तथा तथा शरीर पर भूरे रंग के फरे होते हैं तथा raccoon प्राणी की औसतन लंबाई 35 इंच होती है। यह एक वयस्क की औसतन लंबाई है तथा यह इससे ऊपर नीचे भी हो सकता है तथा ऊंचाई में ये 12 इंच के करीब होते हैं। raccoon का वजन चार से दस केजी का तक हो सकता है तथा इनके हाथ बहुत ही यूनिक होते हैं तथा raccoon के पंजे में पांच उंगलियां होती है। अक्सर ये जीव खाना चुराने के लिए ही जाने जाते हैं तथा तथा इनके पंजे मानव हाथी हाथ के तरह दिखाई देते हैं। ये प्राणी अपने अंगों के पंजों को हाथ की तरह ही इस्तेमाल करते हैं। भोजन की चकड़ने के लिए ये साथ ही अन्य कार्य करने में हाथ हेतु पंजों का उपयोग करते हैं तथा raccoon एनिमल के पंजे बहुत ही सेंसिटिव होते हैं तथा जो किसी भी वस्तु को आसानी से सेंड कर लेते हैं तथा यह अपने पंजों की मदद से पेड़ पर चढ़ना, पानी में तैरना, भोजन को पकड़ना, खाना इत्यादि कार्य कर लेता है। तथा आपको जानकर हैरानी होगी कि raccoon पचास के करीब अलग अलग तरह की आवाज़ें निकाल सकता है और एक दूसरे के कम्युनिकेट करने के लिए यह भोजन की तलाश के दौरान raccoon विभिन्न प्रकार की आवाज़ें निकालता है। raccoon एक बहुत ही बुद्धिमानी प्राणी होता है। raccoon की सात प्रजातियां पाई जाती है तथा raccoon एक सर्वाहारी जीव है तथा सर्वाहारी यानी कि यह मांस और वनस्पति दोनों ही खाता है। वैसे यह जानवर कुछ ही भी खा लेते हैं तथा फिश, इंसेक्ट, बर्ड्स या चूहा हो, हो फिर भी फल और नाइट्रस ब्रेड और raccoon को जो भी मिलता जाता है वह खा लेता है तथा इसका निवास स्थान जंगल और शहरों दोनों में ही होता है। ये ऐसे निवास स्थान चुनते हैं जहाँ पानी की उपलब्धता हो तथा जंगल जंगल में raccoon को पेड़ों और घोंसलों, तनों व किसी भी छोटे मंद में रहना पसंद है तथा शहरों में यह इसका निवास स्थान सीवरेज, शेड और गार्डन अथवा पुल इत्यादि मानव निर्मित संरचना होती है तथा कुत्ते और बिल्ली की तरह ये ये भी raccoon भी तथा ह्यूमन कॉलोनीज में रहते हैं तथा यह निशाचर जीव होता है तथा इसलिए दिन में यह दिखता नहीं है तथा दिन में यह अपनी मंद में रहने पसंद करते हैं तथा नर raccoon एक से ज़्यादा मादाओं के साथ संबंध बना सकते हैं। तो दूसरे अर्थ में कहे तो यह प्राणी ज़िंदगी भर के लिए साथी नहीं चुनता है, जबकि मादा raccoon केवल एक नर के साथ ही में मीटिंग करती है तथा नर raccoon मादा के साथ केवल ब्रीडिंग नर के नर नक में ही रहता है तथा मादा एक बार में से लेकर तथा एक से एक से छः तक बच्चे पैदा कर सकती तथा तथा छोड़ छोड़ देते और जो है बच्चे पैदा होने पर मादा को छोड़ देते हैं। बच्चे को पालने की जिम्मेदारी मादा की होती है तथा सामान्यतः नर raccoon अकाउंट में रहते हैं अतः पसंद करते हैं, एकांत में रहना बहुत ही पसंद करते हैं, लेकिन मादा अपने बच्चों के साथ रहती है। बच्चों के वयस्क होने पर माँ के छोड़ देती है तथा पूरे विश्व में raccoon जानवर की संख्या बढ़ रही है, लेकिन इसका कारण इनका कोई बड़ा शिकारी नहीं होता है तथा इसका, इसको थोड़ा बहुत ही खतरा केवल इंसानों से होता है तथा इंसानों के लिए समस्या खड़ी कर देते हैं तथा जैसे कि ये घरों में या गार्डन में कचरा फैलाते हैं तथा raccoon का जीवन काल दो से तीन वर्ष तक होता है तथा शहर में मिलने वाले raccoon जंगल में पाए जाने वाले raccoon से ज़्यादा वर्ष तक जीवित रहते हैं। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको किसी और टॉपिक की वीडियो चाहिए तो वो भी आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं, वो हम बना देंगे। जय हिंद, जय भारत।